प्रश्न संख्या 9 से 12 तक दिए गए परिच्छेद पर आधारित हैं। परिच्छेद पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। या भारत के आर्थिक विकास, भारत का आर्थिक क्षेत्र है, उसके बारे में है। परिच्छेद आपके सामने होगा। हम सीधे प्रश्न पर चर्चा करते हैं। प्रश्न संख्या नौ, कि परिच्छेद का केंद्रीय भाव क्या है? सीधा सीधा प्रश्न है और चार विकल्प दिए गए हैं। विकल्प ए, विकास हेतु मानव पूंजी में निवेश करने का महत्व। विकल्प बी, भौतिक पूंजी और मानव पूंजी के मध्य निवेश संतुलन करना। विकल्प सी, भारत में मानव पूंजी की उपेक्षा। विकल्प डी, विकास के विभिन्न निदर्शन। इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद पर विचार करें, परिच्छेद का विश्लेषण करें तो पता चलता है कि विकल्प ए गलत है, क्योंकि विकास हेतु मानव पूंजी में निवेश करने के महत्व पर परिच्छेद में चर्चा नहीं की गई है। परिच्छेद में मानव पूंजी की उपेक्षा की चर्चा की गई है। विकल्प बी भी गलत है, क्योंकि परिच्छेद में कहीं भी भौतिक पूंजी और मानव पूंजी के मध्य निवेश संतुलन की चर्चा नहीं की गई है। विकल्प डी भी गलत है, क्योंकि विकल्प डी की चर्चा परिच्छेद में कहीं नहीं की गई है या परिच्छेद की विषय वस्तु से बाहर है। विकल्प सी प्रश्न का सही उत्तर है, क्योंकि पूरे परिच्छेद में इस बात की चर्चा की गई है कि भारत में किस प्रकार भौतिक पूंजी के विकास पर ज़ोर देने के कारण मानव पूंजी के विकास की उपेक्षा हुई। इस प्रकार प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी है। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या दस, दो कथन दिए गए हैं और प्रश्न पूछा गया है कि दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है, या दोनों कथन सही हैं, या दोनों ही कथन सही नहीं हैं। तो कथ, प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन 1950 एवं 1960 के दशक में अधिकतर अधिकतर भारतीय अर्थशास्त्री भौतिक आधारभूत संरचना में अधिकाधिक निवेश के पक्षधर थे। कथन दो 1950 और 1960 के दशक के में व्यापक जनशिक्षा की पूर्ण उपेक्षा हुई। इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि दोनों ही कथन गलत हैं, क्योंकि कथन एक इसलिए गलत है क्योंकि परिच्छेद में यह चर्चा नहीं की गई है कि सभी अर्थशास्त्री आधारभूत संरचना में अधिकाधिक निवेश के पक्षधर थे। कुछ अर्थशास्त्री ऐसे भी थे जो मानव पूंजी पर ज़ोर दे रहे थे। कथन दो इसलिए गलत है कि परिच्छेद में यह नहीं कहा गया है कि व्यापक जनशिक्षा की पूर्ण उपेक्षा हुई। हालाँकि यह और बात है कि शिक्षा प्रणाली दोषपूर्ण थी, इस बात की चर्चा की गई है और इसके लिए हम परिच्छेद की इस पंक्ति को संदर्भित कर सकते हैं कि कुछ भारतीय अर्थशास्त्रियों का भी यही मत था, विशेष रूप से बीवी कृष्णमूर्ति, जिन्होंने उसी वर्ष शिक्षा नीति के विरोध में तीखी टिप्पणी लिखी तथा सरकार को फटकारते हुए इन शब्दों का प्रयोग किया, किराने के सामान के निजी व्यापारी की तरह शिक्षा जैसे मामले की गणना की। इस प्रकार प्रश्न का सही उत्तर विकल्प डी है, अर्थात दोनों कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया है और उसके उत्तर में चार विकल्प दिए गए हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह, कि इस परिच्छेद में निजी किराना व्यापारी के उदाहरण का उल्लेख क्यों हुआ है? विकल्प ए, शिक्षा के क्षेत्र में भारतीय सरकार के दोषपूर्ण उपागम को दर्शाने हेतु। विकल्प बी, मानव और भौतिक पूंजी के मध्य अंतर को चिन्हांकित करने हेतु। विकल्प सी, बेहतर वृद्धि रणनीति को अपनाने की आवश्यकता का प्रदर्शन करने हेतु। विकल्प डी, भारत की असफल वृद्धि रणनीति को चिन्हांकित करने हेतु। इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए है। यदि इस पंक्ति को संदर्भित किया जाए तो विशेष रूप से बीवी कृष्णमूर्ति, जिन्होंने उसी वर्ष शिक्षा नीति के विरोध में तीखी टिप्पणी लिखी तथा सरकार को फटकारते हुए शब्दों का प्रयोग किया, किराने के सामान के निजी व्यापारी की तरह शिक्षा जैसे मामले की गणना की। अगले पंक्ति को भी हम ले सकते हैं कि एक अन्य आलोचक जिनका सर्वथा भिन्न दृष्टिकोण था, डॉक्टर अंबेडकर थे, जिन्होंने दलितों की मुक्ति हेतु सामूहिक जन शिक्षा को अत्यावश्यक रूप में देखा। इस प्रकार प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए है, जिसमें भारतीय सरकार की जो प्रतिक्रिया रही, उसका जो कार्यक्रम रहा शिक्षा के प्रति, वह दोषपूर्ण था, इस बात की चर्चा की गई है। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या बारह, जिसमें तीन कथन दिए गए हैं और आपसे आप पूछा गया तीनों में से कौन सा कथन सही है, कौन से कथन सही है। तो पहला कथन, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना की विकास रणनीति तत्कालीन वैश्विक रणनीति के साथ समन्वित थी। दूसरा कथन, कुछ विशिष्ट अर्थशास्त्री जो इस रणनीति के विरुद्ध थे, ने अपनी चिंता ज़ाहिर की और जो बाद में अर्थव्यवस्था में विकास के साथ सही सिद्ध हुई। कथन तीन, लेखक ने हिंदू वृद्धि दर का प्रयोग भारत की असफल वृद्धि रणनीति को चिन्हांकित करने के लिए किया है। इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद का विश्लेषण करें, परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि कथन एक सही है, जैसा कि परिच्छेद में उल्लेख किया गया है कि विकास की इस रणनीति का नेहरू से कोई विशेष संबंध नहीं था, जबकि उस समय संपूर्ण विश्व में यह सामान्य मत था। इससे पता चलता है कि कथन एक सही है। कथन दो भी सही है। यदि परिच्छेद के इस पंक्ति को संदर्भित किया जाए कि बाद में अर्थव्यवस्था में और अधिक उन्नत ने इन आलोचकों विचारकों को दोष मुक्त किया, अर्थात ये आलोचक विचारक सही सिद्ध हुए, इनकी जो चिंता थी, इनके जो विचार थे, इन्होंने जो आपत्तियाँ की थी, वे सही सिद्ध हुई। कथन तीन सही नहीं है, कथन गलत है, क्योंकि हिंदू वृद्धि दर का प्रयोग भारत की असफल वृद्धि रणनीति को चिन्हांकित करने के लिए नहीं किया है, बल्कि इसका उद्देश्य सरकार के दृष्टिकोण से निश्चित परिणाम प्राप्ति का चित्रांकन करना था। इस प्रकार प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी है।